नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं Rakesh Pathak Shivani astro channel में आपका स्वागत करता हूं। और जैसे कि मैं आपको कुछ लास्ट वीडियो से तीन ग्रहों के बारे में बता रहा हूं कि किसी कुंडली में तीन ग्रह एक साथ बैठे हों तो कैसे फल मिलते हैं। तो आज हम आगे पढ़ेंगे सूर्य बुध के साथ अगर तीसरा ग्रह कोई और बैठा हो तो कैसे फल मिलते हैं। सूर्य बुध के साथ अगर गुरु भी बैठा हो, यानी आपकी कुंडली में सूर्य बुध और गुरु एक साथ बैठे हों तो कैसे फल मिलेंगे। तो उसके लिए उन्होंने बोला है शास्त्रों में, नेत्रातुरो अति धनवान शास्त्र कथा काव्य गोष्ठी शिल्परता। यानी ऐसा मनुष्य जो होता है जिनके सूर्य बुध और गुरु साथ साथ होते हैं, नेत्रातुरो अति धनवान, अति धनवान होता है लेकिन नेत्र रोगी भी होता है, नेत्र रोगी भी होता है, अति धनवान होता है। शास्त्र कथा काव्य गोष्ठी, शास्त्रों में, कथा में और काव्य गोष्ठी के अंदर वो निपुण होता है। शिल्परत, जितनी भी शिल्प कलाएं हैं, चाहे वो स्टोन की चीजें चीजें बनानी हो, चाहे मिट्टी से चीजें बनानी हो, वो सारी चीजों में वो पेंटिंग बनानी हो, उसमें वो कल एक्सपर्ट होता है। वाचस्पति बुध सूर्य रेखते लिपिकर पुरुष है। ऐसा व्यक्ति जो है कला युक्त होता है, लेखक होता है, लिपिकर और लिपिकर्ता होता है। तो सूर्य बुध व गुरु साथ साथ हों तो मनुष्य नेत्र रोगी, अति धनी, शास्त्र काव्यों की गोष्ठियों में निपुण, कलायुक्त लेखक या लिपिकर्ता होता है। अगर सूर्य बुध और शुक्र साथ हों कुंडली में तब क्या होगा? सूर्य बुध और शुक्र अगर ये तीनों ग्रह साथ कुंडली के अंदर हैं, किसी कुंडली के अंदर, आप भी चेक कीजिए, तो ऐसा मनुष्य अभितृप्तो वाचा हो भ्रमण रुचि प्रोषितो गुरुभि स्त्री हेतु संतप्त शशि सुतर विभार्गवरे सहित। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं अवितृप्तो, यानी ऐसा मनुष्य सदैव असंतुष्ट रहने वाला, वाचा हो वाचाल बोलने वाला, भ्रमण रुचि घूमने का शौकीन होता है, प्रोषितो गुरु भी गुरुओं द्वारा भेजा गया, कहीं दूर भेजा गया, ऐसा घूमने का शौकीन होता है। स्त्री है तो स्त्री कारण दुखी मन वाला होता है। तो ये है कि जब सूर्य बुध और शुक्र तुम्हारे तीनों साथ हों तो ऐसा मनुष्य सदैव असंतुष्ट रहने वाला होता है, वाचाल होता है, घूमने का शौकीन होता है और स्त्री कारण दुखी मन वाला होता है। तो वो चीज आप लोगों को ध्यान देनी है। अगर सूर्य बुध और शनि एक साथ हो तब क्या होगा? सूर्य बुध और शनि किसी कुंडली में एक साथ हैं तो क्लबीचारो द्वेष्य सर्वजितो बंधु भी परित्यक्त सौरादित्येन सुंदर कस्थे रजायते पुरुष। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं सूर्य बुध शनि एक साथ हो तो जातक डरपोक रहता है, मतलब डरपोक के समान आचरण करने वाला होता है। शास्त्रों में तो लिखा है कि नपुंसकों के समान आचरण करने वाला होता है, लेकिन इसका मतलब होता है कि वो डरपोक के समान आचरण करने वाला होता है। उसके अंदर आत्मविश्वास की कमी होती है, सबसे पराजित रहता है और बंधुओं द्वारा त्यक्त रहता है, यानी उसको बंधु भी उसको नहीं चाहते, लोग उसको नहीं चाहते, लोगों से वो अलग अलग थलग रहता है। सूर्य गुरु और शुक्र साथ साथ हों, अब सूर्य गुरु के साथ आ जाते हैं, किसी कुंडली में सूर्य गुरु शुक्र भी साथ साथ हो सकते हैं, तब क्या होता है? दुर्बल चक्षु शूर प्राज्ञो निस्वच्छ भूपते सचिव पर कार्यरतो नित्यम भार्गव गुरु भास्करे सहिते। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं सूर्य गुरु शुक्र साथ साथ हो तो ऐसा व्यक्ति दुर्बल चक्षु यानी कमजोर नजर वाला, शूर शूरवीर यानी बहादुर, विद्वान प्राज्ञो निस्वच्छ भूपते सचिव, राजा का सचिव होता है, धनहीन होता है, दूसरों के काम करने वाला होता है, पर कार्यरतो दूसरों के यहाँ काम करने वाला होता है। तो जिसके कुंडली में सूर्य गुरु शुक्र साथ साथ हों तो ऐसे व्यक्ति जो होता है वो उसकी नजर में थोड़ी कमजोरी होती है, लेकिन वो बहुत बहादुर होता है, बहुत विद्वान होता है। हालांकि उसके हिसाब से उसके पास धन नहीं होता, राजा का सचिव होता है, बहुत हाई पोस्ट पे होता है, एडवाइजर बनता है और दूसरों के काम करने वाला होता है। तो ये था सूर्य गुरु और शुक्र का एक साथ कुंडली में, अगर किसी कुंडली में बैठे हैं। अगर किसी की कुंडली में सूर्य गुरु और शनि एक साथ बैठे हों तब क्या होगा? सूर्य गुरु शनि ये बोलते हैं अहष्काय पूज्य स्वजन द्वेष्य सुदार सुत मित्र नृपतिष्ठो विगत भयो जीवार्कज दिन करे सहित। ये बोलते हैं सूर्य गुरु और शनि साथ साथ हो तो शरीर में अटपटी बनावट वाला, ऐसा आदमी की शरीर की बनावट थोड़ी अटपटी होती है, शरीर का बनावट ठीक नहीं होती, पूजनीय होता है, लेकिन अपने लोगों का ईर्ष्या का पात्र होता है, अपने लोग उसको पसंद नहीं करते, बाहर के लोग तो उसे उसको मानते हैं, बहुत उसकी आ, सेवा करते हैं, बहुत समझते हैं उसको, लेकिन अपने लोग उसका इतना सम्मान नहीं उठा पाते और वो अपने लोगों का ईर्ष्या का पात्र बना रहता है। उत्तम स्त्री व पुत्रों वाला होता है, मित्रों से युक्त होता है, राजा का प्रिय होता है और किसी प्रकार का डर उसको नहीं होता, आत्मविश्वास उसके अंदर कूट कूट के भरा होता है। तो ये था सूर्य गुरु शनि अगर साथ साथ हों तो इस तरह का व्यक्ति शरीर में थोड़ी बनावट जरूर उसकी खराब होती है, लेकिन बहुत पूजनीय होता है, उत्तम स्त्री पुत्रों वाला होता है, भय से हीन होता है, मतलब डरपोक नहीं होता, आत्मविश्वास से भरपूर होता है और राजा का प्रिय होता है, गवर्नमेंट का प्रिय होता है।
सूर्य शुक्र शनि योग ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आशा करता हूं आपको यहाँ तक पॉइंट के सब समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया हो तो काइंडली लाइक सब्सक्राइब करके और कमेंट्स करके मुझे बताइएगा, मैं कमेंट्स के आपके आंसर देना शुरू करूंगा। इसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हम लोग एक एडवांस astrology बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।